तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक कंपनी के oil rig प्लेटफॉर्म को दिखाया जाता है, जो समंदर के बीचों बीच था। उस प्लेटफॉर्म के पास एक कश्ती पर दो आदमी बैठे हुए थे, जो कि पानी के अंदर जाकर उस oil rig का कुछ काम करने वाले थे। उसमें से एक तो पानी के अंदर चला जाता है और पानी की गहराइयों में जाकर किसी चीज को ऑन कर देता है। वो चीज दिखने में किसी बॉम्ब की तरह थी, लेकिन तभी एक बहुत बड़ी शार्क उस आदमी पर हमला कर देती है। उसका साथी जो भी कश्ती में बैठा था, वो अपने साथी का इंतजार कर रहा था। उसकी कश्ती भी हिलने लगी थी, उसे कुछ समझ नहीं आता। वो लाइट जलाकर यहाँ वहाँ देखने लगा था। तभी वो अपनी तरफ एक बहुत बड़ी शार्क को आता देखता है, जो बहुत ही बड़े बड़े दांतों वाली थी। उसे देखकर वो डर जाता है। उस शार्क ने उस आदमी पर भी हमला कर दिया था। इसके बाद हमें मैक्सिकन शहर को दिखाया जाता है। हम एक आदमी Paul को देखते हैं जो अपनी फैमिली के साथ गाड़ी में यहाँ मैक्सिकन शहर में आ रहा था। उसकी फैमिली में उसकी वाइफ और बेटा बेटी थे। वो अब एक बीच समंदर के किनारे रुकते हैं। Paul का बेटा दूरबीन में उसी प्लेटफॉर्म को देखता है जो हमने अभी कहानी के शुरू में देखा था। दरअसल Paul एक इंस्पेक्शन इंस्पेक्टर था और वो उसी जगह की जांच करने यहाँ पर आया था ताकि उसका काम भी हो जाए और वो अपनी फैमिली के साथ ट्रिप को भी एंजॉय कर सके। अब खैर ये मेक्सिको के एक टाउन में पहुँचते हैं जो दिखने में काफी अजीब लग रहा था। Paul जब उस जगह को पुरानी तस्वीरों से मिलाता है तो उसे पता चलता है जो तस्वीरें उसके पास थी वो बहुत सालों पहले ली गई थी। वो वहाँ पर अब कुछ आदमियों के पास जाता है और बात करता है कि मैं एक ऑयल कंपनी की तरफ से आया हूँ जो हमारी कंपनी का प्लेटफॉर्म समंदर के बीचों बीच बनाया गया है, उसी की जांच करने में यहाँ पर भेजा गया हूँ और शायद हमारी कंपनी ने ही इस टाउन को भी बनाया था। मगर कोई भी उसकी बात का जवाब नहीं देता। Paul कहता है हेलो, कोई मेरी जुबान समझ सकता है? तभी यहाँ पर एक आदमी बोलता है जिसका नाम एलरे था। वो कहता है तुम्हारी कंपनी की वजह से ही हमारे इस टाउन की ऐसी हालत हो गई है। वो Paul को सही तरह से जवाब नहीं दे रहा था। तभी Paul की वाइफ गाड़ी से उतर कर आती है और एलरे को समझाने लगती है, देखिए हम यहाँ पर छुट्टियाँ मनाने ट्रिप पर आए हैं, हमें बस रहने की जगह चाहिए। वो एलरे को पैसे भी देती है। अब वो पैसे लेकर इन्हें एक होटल तक ले जाता है। जब ये लोग जा रहे थे तो एलरे रास्ते में अपने देवता के आगे कुछ पैसे रख देता है जिसके ये लोग यहाँ पर इबादत किया करते थे। अब उधर से ही गुजरता हुआ Paul का बेटा भी वहाँ से एक मूर्ति उठा लेता है जिसकी एक आंख ढकी हुई थी और उसकी जगह पर अपनी चॉकलेट को रख देता है। एलरे ने अब इन लोगों को होटल में पहुँचा दिया था, मगर ये होटल इन्हें अच्छा नहीं लगता। लेकिन ये लोग क्या करते, इसके अलावा इनके पास कोई और जगह नहीं थी। Paul का बेटा अपनी आंख का मास्क उतार कर एलरे को दे देता है और शुक्रिया बोलता है। एलरे जाते हुए Paul से कहता है कि अपना ख्याल रखना और अपनी फैमिली का भी। Paul कहता है ऐसा आखिर तुम क्यों कह रहे हो, क्या यहाँ पर कोई खतरा है? वो कहता है हाँ, Black Demon. इतना कहकर वो चला गया था, मगर Paul उसकी किसी बात पर ध्यान नहीं देता। Paul को जब भी कंपनी की तरफ से कॉल आती है कि उसे अभी उसी oil rig प्लेटफॉर्म पर जाना होगा ये बात अब अपनी वाइफ को बताता है और कहता है, फिक्र नहीं करना, मैं शाम होने से पहले वापस आ जाऊंगा। तुम बच्चों का और अपना ख्याल रखना और हो सके तो कोई दूसरा होटल ढूंढने की कोशिश करो। अब वो अपना सामान लेकर समंदर के किनारे पहुंच जाता है, जहां पर कंपनी की तरफ से भेजी गई कश्ती उसका इंतजार कर रही थी। वहां पर जो समंदर के किनारे गार्ड बैठा था, उससे Paul कहता है कि तुम रेडियो से उस प्लेटफॉर्म पर मैसेज भेजो कि मैं वहाँ पर आ रहा हूँ। ऐसा करने से गार्ड इनकार कर देता है। अब जो Paul ने इसे रिकॉर्ड में रखने के लिए अपनी तस्वीर दी थी, वो Paul के जाते ही गार्ड उसे फाड़ देता है। वो ऐसा क्यों कर रहा था ये हमें आगे जाकर पता चलेगा। Paul अब उस आदमी से मिलता है जिसने इसे कश्ती में उस प्लेटफॉर्म तक लेकर जाना था। Paul जाते हुए उससे पूछता है, इस टाउन को न जाने क्या हो गया है जो बिल्कुल बदला हुआ और वीरान लगता है। वो आदमी बताता है कि डर ने यहाँ से सबको भगा दिया है और ये डर एक बहुत बड़ी शार्क का है जिसको सब Black Demon के नाम से जानते हैं। Paul उस आदमी की ये कहानी सुनकर उस पर यकीन नहीं करता और मजाक उड़ाने लगता है उसकी बातों का। वो कश्ती चलाने वाला आदमी अब समंदर के बीचों बीच बंदरगाह पर कश्ती को रोक देता है और खुद वहाँ पर रुककर Paul से कहता है, इससे आगे मैं नहीं जा सकता, अब आपको अकेले ही यहाँ से आगे जाना होगा। उधर दूसरी तरफ Paul की वाइफ को कुछ भी ठीक नहीं लग रहा था, उसे सब कुछ अजीब महसूस होने लगता है। Paul की वाइफ और बच्चे जिस होटल में थे, तभी होटल में बैठा एक आदमी जिसने बहुत ज्यादा शराब पी हुई थी, वो आकर इन्हें तंग कर रहा और Paul की बेटी के साथ बदतमीजी करने लगता है। ये देखकर Paul की वाइफ उस आदमी के सर में वहाँ पर रखी हुई बोतल को मारती है और अपने बच्चों को लेकर उस होटल से भागकर बाहर आ गई थी। जब वो सभी अपनी गाड़ी के पास पहुंचते हैं तो देखते हैं किसी ने उनकी गाड़ी के टायर को चाकू से फाड़ दिया था। अब ये जल्दी से कश्ती की तरफ भागती है और कश्ती चलाने वाले आदमी को प्लेटफॉर्म तक जाने का कहती है, जिधर इसका हस्बैंड Paul गया था। वो आदमी इन्हें वहाँ पर ले जाने से मना कर रहा था। Paul की वाइफ उसे पैसे देती है और कहती है, प्लीज हमारी मदद करो। जब वो आदमी ये देखता है कि कुछ आदमी इस फैमिली के पीछे पड़े हुए हैं तो वो इनकी मदद करने के लिए तैयार हो गया था। दूसरी तरफ Paul को दिखाया जाता है जो खतरे से अनजान अकेला ही प्लेटफॉर्म oil rig की तरफ बढ़ रहा था। जब वो उस प्लेटफॉर्म तक पहुंच जाता है तो देखता है उसकी हालत बहुत खराब है और उसके इर्द गिर्द का पानी लाल रंग का है। उसे ये बातें बहुत अजीब लग रही थी। वो अब उधर आकर आवाजें लगाने लगता है, कोई है यहाँ पर? मगर कोई भी उसकी बात का जवाब नहीं देता। वो अंदर एक कैबिन में जाता है तो वहाँ पर उसे एक डॉग मिला था और साथ ही दो आदमी, जिनमें से एक का नाम शैडो होता है। वो बहुत ज्यादा गुस्से में और घबराए हुए थे। उन्होंने हाथों में मारने के लिए चीजों को पकड़ा हुआ था। तभी Paul इनको अपने बारे में बताता है कि डरो नहीं, मैं यहाँ पर इंस्पेक्शन जांच पड़ताल करने आया हूँ कि सब कुछ ठीक है या नहीं। मगर उनमें से शैडो कहता है, मेरे दोस्त बहुत देर हो गई तुम्हें आने में। तभी उन्हें बाहर से एक कश्ती की आवाज आती है। जब ये दूरबीन से देखते हैं तो उसमें Paul की फैमिली थी। Paul का बेटा जो कश्ती में बैठा दूरबीन से सभी नजारे देख रहा था, उसको पानी में एक बहुत बड़ा काले रंग का साया दिखाई देता है जो इनकी बोट कश्ती के नीचे से गुजर गया था। तभी प्लेटफॉर्म पर जो Paul के साथ शेटो और उसका साथी थे, उन्हें खतरे का एहसास हो गया था। वो उस प्लेटफॉर्म के जंगलों पर चीजों को मारने लगते हैं ताकि वो Black Demon shark कश्ती को कोई नुकसान न पहुंचाए, जिसमें Paul की फैमिली थी। मगर Paul को इस बारे में कुछ भी समझ नहीं आती। वो उन दोनों से पूछता है, क्या कर रहे हो तुम दोनों, आखिर मुझे कुछ बताओगे कि क्या हो रहा है यहाँ पर? कुछ देर के बाद Paul की फैमिली प्लेटफॉर्म तक सही सलामत पहुँच गई थी, मगर जो कश्ती वाला इन्हें यहाँ पर लाया था वो बहुत ज्यादा डरा हुआ था। वो जब जाने लगता है तो इसी दौरान Paul की बेटी पानी में गिर जाती है, क्योंकि वो कश्ती के सहारे खड़ी थी। Paul की बेटी पानी में बहुत कुछ अजीब देखती है, जहाँ पर उसे इंसानों के जिस्म के कटे हुए हिस्से नजर आते हैं। तभी वो Black Demon, जो असल में बहुत बड़ी शार्क थी, वो उस पर हमला करने आ रही थी, लेकिन इससे पहले ही Paul की बेटी को सभी ने बचाकर बाहर निकाल लिया था। अब Paul और उसकी वाइफ उन दोनों आदमियों से पूछते हैं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। उनमें से शेटो अपनी दूरबीन को निकालकर Paul की वाइफ को देता है, जिसमें वो देखती है कि जो कश्ती उन्हें यहाँ पर छोड़ने आई थी उसके पास एक बहुत बड़ी शार्क आती है, जिसने कश्ती चलाने वाले आदमी के साथ साथ कश्ती को भी निगल लिया था। ये नजारा देखकर वो बहुत ज्यादा डर गई थी। शेटो बताता है कि यहाँ पर जो एक दफा आ गया वो दोबारा फिर वापस नहीं जा सकता और ना ही यहाँ से कोई किसी से राब्ता कर सकता है। जो भी वापस जाने की कोशिश करेगा तो वो Black Demon यानी कि बड़ी सी शार्क उस इंसान को एक झटके में खा जाएगी। और इसीलिए मैं और मेरा साथी यहाँ पर रह रहे हैं, क्योंकि अगर हम रेडियो से किसी से राब्ता भी करते हैं तो कोई हमारा जवाब नहीं देता, कोई भी यहाँ पर आने के लिए तैयार नहीं है। और मैं तो हैरान हूँ कि तुम लोग यहाँ पर कैसे आ गए। Paul को अभी भी किसी बात पर यकीन नहीं हो रहा था। वो अब उन दोनों के साथ प्लेटफॉर्म को चेक करने लगता है, जिससे उसे पता चला था कि यहाँ की कोई भी चीज सही तरीके से काम नहीं कर रही। शेटो और उसका साथी Paul को बताते हैं कि शार्क के अटैक हमले की वजह से इसकी हर चीज खराब हो चुकी है, उसका जब दिल चाहता है हमला कर देती है। और इसी बारे में कंपनी को भी पता है कि यहाँ पर कुछ भी ठीक नहीं है, मगर वो इसकी हालत सुधारने की कोशिश नहीं करते। Paul अब इन दोनों के साथ उस प्लेटफॉर्म को सबसे पहले फिक्स करने का कहता है, जिसके लिए इन्हें पानी के अंदर जाना होगा। मगर ये आइडिया Paul की वाइफ को बिल्कुल पसंद नहीं आता। वो शेडो से पूछती है कि आखिर वो शार्क यहाँ पर ही क्यों आती है और इधर ही आने वाले लोगों को क्यों मार रही है। वो आदमी बताता है कि ये लोकेशन हमारी कंपनी के लिए बहुत अच्छी थी, मगर पानी की इतनी गहराई में ये सब कुछ करना मना था। हमने असूलों की परवाह ना करते इस प्लेटफॉर्म को खड़ा किया। हमने गॉड की बनाई हुई नेचर कुदरत को खराब करने की कोशिश की। मुझे लगता है कि ये गॉड की तरफ से हमारे लिए एक भेजी गई सजा है। Paul उसकी बातों पर हंसने लगता है। शेडो गुस्से में कहता है, मैं सच कह रहा हूँ Paul, इंसान नेचर कुदरत की बनाई हुई चीजों को खराब करते हैं। जिसके बाद ये सभी अब पानी के अंदर जाकर प्लेटफॉर्म को फिक्स करने के लिए तैयार थे। ये लोग स्टील के कैप्सूल का इस्तेमाल करके पानी के अंदर जाने वाले थे, जबकि इसी दौरान वो शार्क भी उस प्लेटफॉर्म से टकरा रही थी।
शैडो का साथी उस कैप्सूल में बैठकर पानी की गहराइयों के अंदर जाकर प्लेटफॉर्म को फिक्स करने की कोशिश करता है। तभी उसकी नज़र वहाँ पर लगे हुए एक बॉम्ब पर पड़ती है, जिसको हमने कहानी के शुरू में देखा था। इसका मतलब वो लोग इस प्लेटफॉर्म को तबाह करने, खत्म करने आए थे। उन्हें भी इस खतरे का अंदाज़ा हो गया था। शैडो का साथी जो पानी में था, वो अपने इर्द गिर्द इंसानी लाशों के नजारे देखता है। उनके जिस्म के हिस्से उसे ज़िंदा नज़र आ रहे थे, जो सिर्फ़ उसकी एक हेलुसिनेशन थी और कुछ भी नहीं था। तभी उसे अपने पास आता हुआ खतरा भी महसूस होता है। उसे शार्क नज़र आ रही थी, इसलिए दोबारा से वो कैप्सूल में बैठ जाता है, मगर शार्क उस कैप्सूल पर झपट पड़ती है। वो उसे गहराइयों में ले जाने लगी थी। Paul ऊपर ये देखकर उस कैप्सूल को रोकने की कोशिश कर रहा था, मगर नहीं कर पाता। तभी शैडो तो किसी तरह से पानी से निकलकर बाहर आ गया था। Paul उससे उसके साथी के बारे में पूछता है। तभी शैडो के साथी का जिस्म उन्हें पानी के ऊपर आता दिखाई दे रहा था। Paul जब उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है, उसे लग रहा था कि शायद वो ज़िंदा होगा। पानी से निकाल कर पता चलता है उसका आधा हिस्सा गायब था, उसकी टांगे शार्क खा चुकी थी। ये देखकर सबके सब लोग बुरी तरह से डर जाते हैं और रोने लगे थे। Paul की बेटी ने भी ये सब कुछ देख लिया था, जिसे देखकर वो भी डर गई थी। Paul अपनी वाइफ के साथ अंदर आता है। वो दोनों अपने बच्चों के आने वाले कल के बारे में बात कर रहे थे और सोचते हैं कि अब क्या करेंगे वो। तभी Paul अपनी वाइफ पर चिल्लाता है और कहता है, तुम यहाँ पर क्यों आई? मैं तुम्हें एक महफूज जगह पर छोड़कर आया था, तुम बच्चों को लेकर इधर क्यों आ गई? Paul की वाइफ उसकी बातें सुनकर रोने लगी थी और बताती है कि जिस जगह पर तुम हमें छोड़ कर आए थे वहाँ पर एक शराबी आदमी हमारी बेटी को तंग कर रहा था। मैं क्या करती, मुझे अपने बच्चों को बचाकर तुम्हारे पास लाना पड़ा। इतनी देर में Paul के बच्चे भी उनके पास आ गए थे। उसका बेटा शैडो के साथी के बारे में पूछता है जो अब मर चुका था, क्योंकि वो Paul के बेटे का काफी अच्छा दोस्त बन गया था। उसने शार्क के दांत वाला लॉकेट भी Paul के बेटे को दिया था, जो इस वक्त उसने पहना हुआ था। Paul की बेटी यानी कि उसकी बहन बताती है, फिक्र नहीं करो, वो पानी के अंदर काम करने में मसरूफ है, जल्दी आ जाएगा। जिसके बाद Paul शैडो के पास बैठा था और उसके साथी की मौत पर अफसोस करता है, कहता है सब मेरी वजह से हुआ। तभी उसे अपनी तरफ कुछ कश्तियाँ आती दिखाई देती हैं, मगर ये सिर्फ उसकी हेलुसिनेशन थी, उसके ख्यालात थे। लेकिन वो जल्दी से फ्लेयर गन को चलाता है, जिस पर शैडो उसे मना कर रहा था। कहता है ये क्या कर रहे हो तुम, ये सिर्फ तुम्हारे ख्याल है, उधर कुछ भी नहीं है। Paul जब अंदर आता है तो उसका बेटा उससे पूछता है कि डैड क्या हम मरने वाले हैं, और सबको एक कहानी भी सुनाता है। Paul अपने बेटे की बातें सुनकर कहता है ऐसा कुछ नहीं होगा, हम सब बच जाएंगे बहुत जल्दी। अब Paul शैडो के साथ इंजन रूम में जाता है ताकि वो जनरेटर को ठीक कर सके। उधर दूसरी तरफ Paul की वाइफ और बच्चे कुछ ढूंढ रहे थे। तभी इसी दौरान Paul के बेटे को कुछ डॉल्स गुड़िया मिलती हैं। वो खुद से कुछ करने की कोशिश कर रहा था। वो सभी डॉल्स गुड़िया को कश्ती में बिठा देता है।
जो उसने खुद अपने हाथों से बनाई थी और गॉड से दुआ करता है कि प्लीज हम लोगों को माफ कर दें और कश्ती को उसने पानी में छोड़ दिया था, हमें यहाँ से जाने दें। लेकिन उस कश्ती में से एक डॉल पानी में गिर गई थी। उधर दूसरी तरफ Paul की वाइफ को दिखाया जाता है जिसको कुछ पेपर्स कागजात मिले थे, जिससे उसे पता चलता है कि Paul को पहले ही पता था कि ये प्लेटफॉर्म अब ठीक नहीं है, मगर फिर भी इसने कंपनी से ये कहा कि यहाँ पर सब कुछ ठीक है। उधर Paul की बेटी अपने भाई को ढूंढ रही थी जो उस शार्क के टकराने की वजह से पानी में गिर गया था और मदद के लिए चिल्लाने लगता है। ये सुनकर सब उसकी मदद को भागते हैं। Paul की वाइफ ने पानी में छलांग लगा दी थी, उसने जल्दी से अपने बेटे को बचा लिया था। उधर Paul उस शार्क का ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहा था जो अब इनकी तरफ आ रही थी। उसने अपने बेटे और वाइफ को बचा लिया था, मगर यहाँ पर Paul की वाइफ अब उससे नाराज थी। कहती है Paul मैं जान चुकी हूँ तुम्हारे सारे झूठे कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में, तुम जानते थे ना कि यहाँ पर कुछ भी ठीक नहीं है, फिर भी तुमने उन पेपर्स कागजात पर साइन किए। तुमने कहा कि सब कुछ ठीक है, तुम जानते थे तुम्हारी वजह से Paul कितने लोगों की जान खतरे में है, असल मॉन्स्टर तो तुम हो। Paul अपनी वाइफ से कहता है देखो मैं क्या करता, सब कंपनी और हमारे फायदे के लिए मैंने किया ताकि मुझे बहुत सारे पैसे मिल सके और मैं अपनी फैमिली के साथ एक अच्छी जिंदगी गुजार सकूं। इसी दौरान वो Black Demon shark इनके नीचे थी और बॉम्ब जो नीचे लगा हुआ था उसके फटने में भी बस अब एक घंटा बचा था। Paul ने जनरेटर को भी ठीक कर लिया था, मगर यहाँ से बच पाना अब उसे मुश्किल लग रहा था। वो शैडो से बातें करते हुए कहता है हाँ मैं ही हूँ जिसने उन पेपर्स को प्रूव किया था कि यहाँ पर सब कुछ ठीक चल रहा है। तभी हमें यहाँ पर पता चलता है कि जो बॉम्ब इस प्लेटफॉर्म के नीचे लगाया गया था वो भी कंपनी ने Paul को मरवाने के लिए लगाया था। ये सब उनकी एक चाल थी ताकि Paul यहाँ पर आए और वो इसे मार सके और जो पैसे इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट के बदले Paul को देने थे वो पैसे भी इन्हें ना देने पड़े। शैडो सब सुनकर Paul से कहता है हिम्मत नहीं हारो, रास्ता ढूंढो, जितनी जल्दी हो सके तुम्हें अपनी फैमिली को बचा कर यहाँ से ले जाना होगा। अब वो सभी एक प्लान पर काम करते हैं। Paul की वाइफ और बच्चे एक टूटी हुई कश्ती को ठीक करने लगे थे, जबकि शैडो रेडियो को ठीक कर रहा था। यहाँ पर Paul को पता चलता है कि शैडो सिर्फ इनकी मदद की खातिर ये सब कुछ कर रहा था। वो उससे कहता है मैं पानी के नीचे जाऊंगा और जो बॉम्ब इस प्लेटफॉर्म के नीचे लगा हुआ है उसको हटाकर यहाँ से दूर ले जाऊंगा, जिससे वो Black Demon shark मेरे पीछे आएगी और तभी तो मेरी फैमिली को पीछे से कश्ती में बिठाकर यहाँ से ले जाना। शैडो जो अब Paul का अच्छा दोस्त बन चुका था वो समझ जाता है कि Paul खुद को सेक्रीफाइस कुर्बानी देना चाहता है। वो Paul को ऐसा करने से रोक रहा था। वो कहता है नहीं, सब मेरी वजह से हुआ है ना, तो मैं ही इसे ठीक करूंगा। अब जब बॉम्ब के फटने में दस मिनट रह गए थे, वो पानी में जाने से पहले अपनी वाइफ से मिलता है और झूठ बोल देता है कि मैं उस बॉम्ब को लेने जा रहा हूँ ताकि वो रास्ते में हमारे काम आ सके, और अपने दोस्त शैडो को गुड बाय बोलकर पानी में कूद जाता है। अब जल्दी से शैडो Paul की फैमिली को बचाकर कश्ती में ले जाने लगा था। उधर Paul जो पानी के अंदर था उसे बॉम्ब मिल चुका था, उसने उसे उतार लिया मगर उसे अंदाजा भी हो गया था कि वो डीमन शार्क उसके पीछे आ रही है। वो शार्क उसका पीछा करने लगी थी, जिससे बचने के लिए वो अब एक जाली में छुप गया था। तभी Paul की ऑक्सीजन खत्म होने लगती है। वो रेडियो के जरिए अपनी वाइफ से बात करता है और कहता है कि मैं अब तुम लोगों के साथ नहीं जा सकता, जिस पर उसकी वाइफ उससे कहती है कि Paul हम अकेले क्या करेंगे। और वो शैडो से भी बात करता है, कहता है सब ठीक हो जाएगा। Paul ने उन्हें वो पेपर्स भी दिए थे जो उसने साइन किए थे ताकि शैडो उन्हें सही लोगों तक पहुंचा सके। जिसके बाद आखिर में वो अपनी फैमिली को गुड बाय बोलता है। Paul के बच्चे काफी दुखी थे क्योंकि उनके डैड ने अपने बच्चों और वाइफ को बचाने की खातिर अपनी जान दे दी थी। Paul अब उस जाली से निकलकर जब बाहर आता है तभी डीमन शार्क आकर Paul को जिंदा निकल गई थी। वो बॉम्ब जो Paul के पास था वो अब फट जाता है, जिससे Paul के साथ साथ वो डीमन शार्क भी मर गई थी। इसी दौरान Paul की फैमिली भी कुछ लोगों से राब्ता करने में कामयाब हो गई थी। एलरे वहाँ पर अपनी मोटर बोट कश्ती को लाता है और सभी को बचाकर वहाँ से ले गया था। जाते हुए ये लोग देखते हैं कि प्लेटफॉर्म पूरी तरह से तबाह होकर पानी में गिर जाता है। Paul के सेक्रीफाइस से सब कुछ ठीक हो चुका था। उसने अपनी जान देकर अपने बच्चों, अपनी फैमिली और बहुत से लोगों की जान को बचाया था। और इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।